जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से आपके अपने YouTube channel पे। और ये आपके लिए क्वेश्चन होने वाले हैं गाइज, यहाँ पे साइंस के और फिजिक्स के मिक्स क्वेश्चन है। और यहाँ पे गाइज आपके लिए navy AA SSR MR तीनों के लिए। ओके, तो यहाँ पे दोनों इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के अंदर क्वेश्चन है, तो आप जो भी कैंडिडेट्स इंग्लिश मीडियम वाले हो, हिंदी मीडियम वाले हो, दोनों के लिए ये बेस्ट होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लैंग्वेज का। तो यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज। जो चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें और लाइक एंड शेयर कीजिएगा, ताकि आपको हर एक अपडेट है वो समय पर मिलता रहे। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आपने यदि करंट अफेयर वाला वीडियो नहीं देखा है तो वो आप जरूर विजिट कर लीजिए, इससे पहले वाले वीडियो पे जाइएगा, करंट अफेयर बहुत ही आपके लिए महत्वपूर्ण है। ओके, डेली करंट अफेयर आपके लिए आ रहा है तो वो जरूर आप विजिट कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 है आपके सामने। यहाँ पे सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न होती है, the sun is generated in I energy, यानी सूर्य में जो ऊर्जा आती है वो किस तरीके की प्रोसेस है। ओके, नाभिकीय संलयन, ठीक है, और नाभिकीय विखंडन या हाइड्रोजन किसके कारण होता है, वहाँ पे ऐसा क्या प्रोसेस होता है जिसकी वजह से उसको ऊर्जा मिलती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन से है सूर्य के अंदर है वो आपकी ऊर्जा उत्पन्न होती है। गाइस सेकंड नंबर क्वेश्चन आपका है, बॉल पेन किस सिद्धांत पे कार्य करता है, यानी जो बॉल पेन होता है अपना वो किस सिद्धांत पर काम करता है। On what principle does the ball pen act. Okay, तो ये आपसे पूछा गया है गुरुत्व बल यानी ग्रेविटी फोर्स और पृष्ठ तनाव बल आपको दिया गया है, पेज टेंशन फोर्स, आकर्षण बल, अट्रैक्शन फोर्स, इनमें से कौन सा आपका एक बल है जिसके आधार पर बॉल पेन है वो, मतलब जिस प्रिंसिपल पर वो आप वर्क करता है वो आपसे पूछा गया है। ओके, तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा गुरुत्व बल, यानी ग्रेविटी पे आपका ग्रेविटी जो फोर्स है उसके ऊपर आपका बॉल पेन सिद्धांत कार्य करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं गाइज। यहाँ पर विद्युत धारा का, विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? विद्युत आवेश का मात्रक होता है unit of electric charge is. Okay, ये आपसे पूछा गया है, वोल्ट, कुलाम, एम्पियर, ओम। तो इसमें से राइट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। विद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है आप सभी को पता होता है, वो सामान्यतः जो आपका होता है कुलाम होता है विद्युत आवेश का। ओके, और विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर, और विभव का जो होता है वो होता है वोल्टेज, और प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो ओम होता है। ओके, ये आपसे क्लियर हो गया होगा। उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पे गाइस, एशिया की सबसे बड़ी परावर्ती दूरबीन कहाँ है? एशिया की सबसे बड़ी, where is Asia largest reflecting telescope. Okay, ये आपसे पूछा गया है। हैदराबाद के अंदर है, अमेरिका में है, केवालूर में है, जापान में है, कहाँ पर ये स्थित है जो कि सबसे बड़ी परावर्ती दूरबीन कहाँ है, टेलीस्कोप। ओके, तो यहाँ पे पूछा गया है तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो केवालूर होगा। केवालूर के अंदर सबसे बड़ी एशिया की परावर्ती दूरबीन वहां पर है। दूरदृष्टि दोष में व्यक्ति के प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है? On where is the reflection of a person in far side defect is formed. ठीक है, तो इसके अंदर आपके सामने ऑप्शन है रेटिना पर, रेटिना से आगे या रेटिना के पीछे। तो कहाँ पर जो प्रतिबिंब बनता है वो आपसे पूछा गया है। तो गाइज यहाँ पे जो आपका दूरदृष्टि दोष होता है तो रेटिना के पीछे है वो आपका प्रतिबिंब बनता है। ओके, रेटिना के पीछे ये आपका प्रतिबिंब बनता है। ये क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, जो अपने लेंस होता है उसकी जो क्षमता मापते हैं, हर एक चीज़ का जो क्षमता मापने का है इकाई होता है, मात्रक होता है, तो उसका मात्रक क्या होता है? The unit of ability of a lens is, okay, millimetre, dioptre, ammeter. तो इसमें से एक राइट ऑप्शन आपको याद करना है गाइज और सिलेक्ट करना है। आपके सामने ऑप्शन है तो आपने पहले पढ़ा हुआ है तो आपको अच्छी तरीके से आता ही होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा डायोप्टर। डायोप्टर है वो लेंस की क्षमता का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तारे टिमटिमाते हैं इसका क्या कारण है? Stars twinkle, what is the reason of it. यानी जो तारे टिमटिमाते हैं उसका क्या कारण है? परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। परावर्तन यानी ड्यू टू रिफ्लेक्शन और अपवर्तन ड्यू टू रिफ्लेक्शन। ओके, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसके अंदर आपसे ऑप्शन है वो राइट ऑप्शन सेलेक्ट करना है गाइज। इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा अपवर्तन। अपवर्तन के कारण है अपन को जो तारे हैं टिमटिमाते दिखाई देते हैं। रियल में तारे टिमटिमाते नहीं है, अपनी दूरी है वो बहुत ज़्यादा होती है। तारे से लेकर पृथ्वी पर अपन जो प्रेक्षक खड़ा है वहां तक की दूरी बहुत ज़्यादा होती है, तो अपवर्तन की घटना होती है और इसके कारण क्या लगता है कि जैसे लगता है कि तारे हिल रहे हैं यानी चमक रहे हैं, टिमटिमा रहे हैं, तो वो अपवर्तन की घटना होती है तब होता है ऐसा। ठीक है, बहुत ज़्यादा दूरी होने की वजह से भी ये इसके अंदर होता है, अपवर्तन की घटना घटित होती है और अपने तारे जो है हमें टिमटिमाते दिखाई देते हैं। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, ऐसा क्यों? Food in the pressure cooker cook quickly why. Okay, ये क्वेश्चन है आपका उच्च दाब यानी हाई प्रेशर और निम्न दाब लो प्रेशर, वायु की अनुपस्थिति यानी O2 वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। ओके, ये आपसे पूछा गया है। तो ऐसा क्या होता है जबकि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है, वहाँ का क्या मीडियम का क्या प्रभाव पड़ता है क्या, ये आपसे पूछा गया है। इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा वो गाइज आपका उच्च दाब होगा यानी हाई आपका प्रेशर। हाई प्रेशर होता है तब उसके अंदर क्या होता है कि आपका प्रेशर कुकर है बंद होता है पूर्णतः रूप से, बाहर से कोई आवागमन नहीं होता है इस चीज़ का। ठीक है, तो ऊर्जा जो उसके अंदर जो दाब है वो बढ़ जाता है। जैसे नीचे से हम उसके स्टोव पर रखा हुआ है उसको, तो मतलब जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ज्वाला तेज गति से जलाएंगे, तो प्रेशर कुकर एक बंद माध्यम के अंदर है तो उसके अंदर जो भी खाना हम पका रहे हैं तो वो जल्दी से ही पकेगा, because क्योंकि उसके अंदर टेम्परेचर से बढ़ाएंगे तो उसके अंदर भी दाब बढ़ेगा, क्योंकि बाहर वाष्प का आदान प्रदान नहीं हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज आपका, ध्वनि का तारतम्य किस पर निर्भर करता है? On what does the sense of sound depend. Okay, आवृत्ति, आयाम, तरंग दैर्ध्य। ठीक है, तो आपसे ये पूछा गया है और इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा वो आवृत्ति। आवृत्ति पे डिपेंड करता है कि ध्वनि की तारतम्यता होती है, तारतम्यता होती है वो कितनी ज़्यादा होगी या कम होगी, ठीक है। तो ये आया जो आपकी साउंड है उसकी आवृत्ति पे डिपेंड करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का तो डायरेक्ट ही आंसर लिखा है, ऑप्शन मिसप्रिंट होगा। यहाँ पे लिखा गया है प्रथम भारतीय नाभिकीय भट्टी कौन सी है? What was the first Indian nuclear reactor, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा अप्सरा। अप्सरा है वो भारत की देश की जो मतलब पहली भारतीय जो है नाभिकीय परमाणु भट्टी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं गाइज। यहाँ पे हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? What principle does hydrogen bomb act on? नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, नियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया, अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। तो देखिएगा सबसे पहले यहाँ पे मैं बता देता हूँ, हाइड्रोजन बम जो होता है उसके अंदर आपकी जो अभिक्रिया होती है वो नाभिकीय संलयन ही अभिक्रिया होती है, ठीक है। और हाइड्रोजन बम आपको पता है कितना घातक होता है, तो उसके अंदर क्या होता है, अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है। तो गाइज आप सभी को पता है कि हाइड्रोजन बम के अंदर है वो आपकी अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है। नाभिक संलयन अभिक्रिया के दौरान आपके हाइड्रोजन परमाणु है, इसके अंदर एक से एक हाइड्रोजन है वो एक्टिवेट होता जाएगा। जैसे जैसे एक से एक बढ़ता जाएगा तो वो नियंत्रित में नहीं हो पाएगी। यदि एक बार हाइड्रोजन बम मतलब जैसे एक्टिव हो जाता है उसका, तो उसको नियंत्रित करना भी बहुत मुश्किल होता है। तो ये आपकी अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के दौरान ही हाइड्रोजन बम उस सिद्धांत पर काम करता है। यदि हाइड्रोजन बम छोड़ दिया जाए तो सृष्टि का विनाश हो सकता है, ठीक है, पूर्णतः रूप से। How many isotopes of hydrogen, hydrogen के कितने समस्थानिक होते हैं आपसे पूछा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, ये आपके फिजिक्स में भी, मॉडर्न फिजिक्स है उसके अंदर भी लगता है और आपके केमिस्ट्री के अंदर तो वैसे से पहले हैं, ठीक है। तो गाइज आपको ये क्वेश्चन का राइट ऑप्शन सिलेक्ट करना है इसके अंदर, और इसका जो राइट ऑप्शन होगा 3 होगा। हाइड्रोजन के 3 समस्थानिक होते हैं और तीनों समस्थानिक के नाम भी आपको याद होना चाहिए। एक होता है प्रोटियम, दूसरा होता है ड्यूटेरियम और तीसरा होता है ट्रिटियम, ठीक है। तो ये तीनों आपके ऑप्शन होते हैं, यानी 3 समस्थानिक होते हैं, आइसोटोप होते हैं हाइड्रोजन के। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। गोबर गैस मुख्यतः होती है, गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? मीथेन होता है, ऑक्सीजन होता है, CO2 होता है, ये आपसे पूछा गया है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा मीथेन। जो गोबर गैस होती है मुख्यतः उसके अंदर मीथेन सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज आपका है, उष्मा का सर्वोत्तम चालक क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने है जल, ईथर, पारा, एल्कोहल। और गाइज इस क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं देने वाला हूं आपको, because आप कैंडिडेट्स ने यदि इसको विजिट किया है पूरे सेशन को, तो आप अपनी कितनी तैयारी कर रहे हैं अपना जवाब जरूर देना है। एक कमेंट इसके लिए आपको करना ही पड़ेगा कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन मैं आगे आने वाले नेक्स्ट पार्ट के अंदर बताऊंगा, यानी कल इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूं। तो कितने कैंडिडेट्स का ये आंसर सिलेक्ट हो सही हो पाता है और गलत हो पाता है, जरूर जो भी आपको आता है इसका आंसर सही तरीके से करना है। ओके, जो अपनी तरीके से करना है, देख के नहीं करना है। कहीं जगह देखोगे आप तो ऐसा कोई इतना बड़ा भी क्वेश्चन ये नहीं है, तो आप पे डिपेंड करता है कि आप तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे। ओके, तो ये आप पे डिपेंड करेगा, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। मिलता हूँ एक और नई अपडेट के साथ। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सेशन आपको बिल्कुल अच्छा लगा है। यदि अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और जो हमारी यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सही समय पर मिलता रहे। ओके, और गाइस टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी आपको नए क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, पीडीएफ वगैरह वहीं पर आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाकर आप जरूर फॉलो कीजिएगा। और आपको मैथमेटिक्स और रीजनिंग पढ़ना है तो आप हमारे अनअकैडमी प्रोफाइल पर जा सकते हैं। अनअकैडमी का लिंक डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दिया गया है, वहां जाकर आप विजिट कीजिए, वहां पर आपको मैथमेटिक्स और रीजनिंग के कोर्स पहले से उपलब्ध हैं। तो मिलते हैं एक और नए अपडेट के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। किसी भी प्रकार का दिक्कत होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।